कॉंग्रेस के सीनियर नेता ठाकवर मनमौन सिंग इस्तर में हमारे साथ है मनमौन जी क्या कहेंगे राहूल गांदी का दो दिवस्य दोरा था कितना महत्वपुन ये दोरा मानते हैं और कॉंग्रेस के तमाम जो बड़े लेन नेता उनका मनोबल कितना बड़ेगा कुई विद वालों ने आज यो राहूल जी ने और खड़के साथ ने बोला कि हम स्टेट को बहाल कराएंगे और सारी जो जैसे लेक्शन होगी उसके बाद जो हमारा गौर्वर्मेंट बनेगी और हम जो है जो है मलसी की सीटें वी जो है जो कारपरेशन की लेक्शन है जो पंचैद की है डीडी सी की लेक्शन है सभी लेक्शनें कराएंगे और हम निजात दिलाएंगे जो जो इन्होंने जैतियां की है हमारे जम्मू के लोगों के साथ हमारे बच्चों की कोशिश की है जब जो स्टेट जूर जाती है जब जूटी बनती है तो पूरे कंट्री के लोग जो है वो उस पे हावी हो जाते हैं. पूरे country के लोग जो है वो हमारी बच्चों की नुकिल ले जाते हैं. आज हमारे बच्चे जो हैं बेरोजगार हैं. इसलिए इस election जो है ये दस साल गॉद्च कर वाई ये हैं क्योंकि हर state में 55 साल के बाद election होती है. लेकिन इन्होंने बीजेपी ने अपील की, खरके साब ने अपील की कि कांगर्स को जताओ, जो नोकरियां जो है, वो उनी लोगों को मिलेंगी जो स्टेड के नमाएद यह स्टेड बहाल होगी, और जो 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 इन्होंने महगाई की है, जो बिजली के मीटर लगाए हैं, जो माइनिंग का किया है, हार एक चीज में इन्होंने जैती की है, कोई नहीं सुनता, और बाकी जगा कोई नहीं सुनता, और खास करके जो चिट्टा जो जहां, यह बीजेपी वाले साथ होके बिकुआ रहे हैं, क्योंकि इनका LG है, इनकी सरकार है, हम इनसे सबी जो लोग हैं, इतने जोश में आएंगे जमो कश्मीर में? इनसे और कांगर्स जो हैं, पहले सेकलर फोर्सी हैं, यह किठे मिलके चनाब लड़ेंगी, और इनको अभी हमने पार्लिमेंट का जो चनाब है, हमने एनसे के साथ मिलके लड़ा है, एनसे के वहां जीते, यहां पे हमारे रहमन बल्ला जी इतना शानतार जो ग्राफ है, जब बैठते हैं, जो बड़े बड़े लीडर होते हैं, कभी कोई वो चार मांगता है, फिर वो तीन मांगता है, फिर दो मांगता है, तो जो बरकर जो है, जहां से सीट करती है, उसको थोड़ा मानवाल तूड़ता है, लेकिन वो बरकर भी जानता है कि हम अगर किठे होके ही मिलेंगे क्योंकि बीजेपी भी तो किठेओं के लड़ती है पूरे हिंदोस्तान में जो है उन्हें किठेओं के लड़ी है तब जाके यह दो सो चाली में पहुंचे हैं अगर अकेले केले लड़ती महाराश्टर में आज किठे लाज रहे हैं दस दस पार्टियों के साथ अ अर्नेशन कॉर्फेर का समर्थ लेकि ताकि वो अपना वजूद कायम रखस की जमकुश्मीर यह जो है बीजेपी वालों को पता है पूरे हिंदोस्तान में बसाकी ले लेकि तो दोसत चाली पहुंचे हैं अगर वो केले लड़ते बीजेपी के खाली महाराश्टर में आज ह पहले भार्विए पार्लिमेंट की ईल्यक्ष्ण होई है वह हमारा लाइस में उसमें बड़ी बात नहीं है बीजी पी भी तो कांगरस दर्ती है Cole Carchar चार चार पार्टियों से दस दस पार्टियों से लाइंस करती है, अभी भी ये कहीं जगा लाइंस करेंगे, कश्मीर में लाइंस करेंगे, जमू में लाइंस करेंगे, सब जगा तो ये लाइंस करते हैं, बीजेपी वाले भी, इसलिए हर्याना में भी लाइंस करेंगे, आप बाले में दिनों में देखना कि जो पूरा जो है Hall जो Congress के हक में जा रहा है, जो बेरोजगार जुआ हैं पूरे हिंदोस्तान में वो Congress के साथ जुड़ रहे है, सारी जो 국ुमटियां है वो Congress के साथ जुड़ रही है, आने बाले दिनों में देखना यहाँ पर जो सरकार जो है कांगर्स की और एंसी की मिलके सरकार होगा उसके बाद जो है वो आने वाले दिनों में जो है आपको सामने दिखा दे जाएगा कि कौन मुख्रमात्री का चाहरा है जो कि जम्मू वैसे कॉंग्रेस के उमीदवार हो सकते है क्योंकि बड़ा चैरा है कॉंग्रेस से और अब यही क्यास लगाए जा रहे हैं कि जो नैशनल कॉंफिर्स और कॉंग्रेस का गठबंदन हुआ है यह कहीं न कहीं वाजपा पर बारी पर सकता है नमस्कार